अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आई होप आप सब लोग ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। आज जो फूड फ्रेम में बन रहा है वो है आलू मटर कीमा। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। इस वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा और इस वीडियो के एंड में आपको एक अमेजिंग सा सरप्राइज़ भी मिलेगा। If you have not subscribed to my channel, so go and subscribe to my channel and don't forget to press the bell icon for more amazing recipes. Stay tuned. Onions को आपने चॉप कर लेना है। सबसे पहले आपने चॉप्ड अनियन डाल लेने हैं। इनको फिर एक से दो मिनट के लिए भूनना है ताकि जो प्याज में पानी रह जाता है थोड़ा सा वो ख़त्म हो जाए। अब ऑयल डालना है। इतना ऑयल डालें कि प्याज अंदर डिप हो जाए।
अनियन और ऑयल को अच्छी तरह से मिक्स कर लें। ऐड टोमेटोस। अब जो सारे स्पाइसेस हैं वो डाल देने हैं। अच्छी तरह से इन सबको मिक्स कर लें। अब दही डाल दें। दही डालने के बाद फिर आपने कीमा डाल देना है, बीफ कीमा। कवर करके इसको फिर 15 टू 20 मिनट्स के लिए पकाना है, जिस तरह कि आप देख सकते हैं।
थोड़ी देर बाद आपने ढक्कन उठा के हिला लेना है ताकि नीचे से लगे ना। अब फ्रोज़न पीस डाल देने हैं। जो हमने पहले पोटैटोस काटे थे वही इसमें अब डाल देना है। अगर आपको वेजिटेबल्स में पानी कम लगे तो आप थोड़ा सा और भी डाल सकते हैं। इन सब चीज़ों को एक दफ़ा अच्छी तरह से मिक्स कर लें। ढक्कन देकर 10 से 15 मिनट के लिए पकाना रख दें। हाँ जी, तो ये यम्मी सी डिश रेडी है। गार्निश के लिए आप चीज़ें देख सकते हैं। I hope आपको ये रेसिपी बहुत अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और हमें कमेंट्स में अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। हमारे इंस्टाग्राम को भी फॉलो करना मत भूलिएगा, उसका नेम आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। जैसा कि मैंने आपको स्टार्ट में कहा था कि इस वीडियो के एंड में आपको एक सरप्राइज़ मिलेगा, तो वो सरप्राइज़ ये है कि हमारी तरफ से एक छोटा सा गिव वे है और गिव वे में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको इन स्टेप्स को फॉलो करना होगा। फर्स्ट स्टेप, हमारी इंस्टाग्राम आईडी photo dot artistic twelve को फॉलो करें। Second step, YouTube channel food frame को सब्सक्राइब करें और स्क्रीनशॉट हमें इंस्टा पर सेंड करें।
थर्ड स्टेप, हमारा यूट्यूब चैनल अपने फाइव फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। मेक श्योर वो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। इन तीनों स्टेप्स को पूरा करने के बाद हमारी इस वीडियो के कमेंट्स में लाजमी डन लिखें ताकि आप गिव अवे के पार्टिसिपेंट में शामिल हो जाएं। यहाँ पर एक और बात बताती चलूँ, जब आपने कमेंट्स में डन लिखना है तो उसके साथ आपने अपने इंस्टाग्राम का यूज़र नेम भी लिखना है। नोट, जिसने ये तीनों स्टेप्स प्रॉपरली फॉलो किए होंगे उनको ही गिव अवे में शामिल किया जाएगा। चलें जी, मिलती हूँ एक नेक्स्ट अमेजिंग सी वीडियो के साथ। अपना ख्याल रखिएगा, अपने घर वालों का ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।